बांधी कमर्या से साड़ी कि आई अब आंटी की बारी? क्यों दोस्तों, आई ना आपको भी अभिनेता गोविन्दा की उस ब्लॉक बस्टर फिल्म की आद? जी हाँ, यहाँ बात की जा रही है गोविन्दा की ब्लॉक बस्टर फिल्म आंटी नमबर वन की जिसने ना सिर्फ अपनी जबरदस्त कहानी से बल्कि अपने दमदार कलाकारों की वजह से भी दर्शकों का भर पूर मनुरंचन किया था जिसे देख कर तर्शक आज भी अपनी हसी पर काबू नहीं कर पाते खबरों के मताबिक फिल्म की इसी खासियत को देखते हुए फिल्म मेकर्स जल्द ही इस फिल्म के सीक्वल के साथ परते पर नज़र आने वाले हैं जी हाँ हमें जल्द ही आंटी नंबर वन मुवी का सीक्वल देखने को मिलने वाला है तो इसलिए आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको आंटी नंबर वन के बारे में बताने वाले हैं कि कौन सी होगी उसमें स्टार कास्ट, क्या कहानी होगी और फिल्म कब तक आएगी अगर आप भी फिल्म से जुड़े इन सभी सवालों के जवाब जानना चाहते हैं तो बस बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के आखिर तक लेकिन इससे पहले इस जबरदस्थ फिल्म के लिए एक लाइक तो बनता है अल 1998 में बड़े परदे पर प्रसारित हुई आंटी नंबर वन मूवी कौमेडी ड्रामा फिल्म थी इस फिल्म को कीरती कुमार के डिरेक्शन में बनाया गया था जिसमें हमें गोपी बने गोविंदा की एक ऐसी कहानी देखने को मिली थी जो अपने दोस्तों को उनके प्यार से मिलवाने के लिए राइ बहादुर बहल बने कादर खान का दिल जीतने के लिए आंटी बन जाते हैं और अपने इस अंदाज की जरिये राय बहादुर बहल को अपना दीवाना बनाने में काम्याभी हासिल कर लेते हैं इसी तरान शुरू होती है फिल्म में कॉमेडी की बॉच्छार बस यही थी फिल्म की कहानी जिसके हर कलाकार के लोग मुरीध हो गए थे साथ ही फिल्म में अभिनेता गोविंदा के साथ रवीना टंडन की लव केमिस्ट्री को भी दर्शकों ने अपना बेहत प्यार दिया था इसलिए तो इस फिल्म ने कमाई के मामले में बॉक्स ओफिस पर इतना तहल का मचाया था कि फिल्म काफी दिनों तक थियेटर से हटी नहीं थी इसलिए तो फिल्म मेकर्स ने इस फिल्म के सीक्वल को बनाने का फैसला कर लिया है जी हाँ, खबरों के मताबिक हमें जल्द ही आंटी नमबर वन मूवी का सीक्वल देखने को मिलने वाला है जिसे इस बार अपना डिरेक्शन देने वाले हैं फिल्म डिरेक्टर डेविड धावन जो की हाल ही में कूली नमबर वन सीक्वल के साथ ओडिटी प्लेटफॉर्म पर नजर आए थे पताया जा रहा है कि फिल्म की कहानी पर काम शुरू हो चुका है साथी फिल्म में पहले की मताबे काफी जादा चेंजिस भी किये जाएंगे जिसमें हसी के ठहाके और जबरदस्ट डायलॉक्स का शानतार तड़का लगेगा और फिल्म को नेक्स्ट लेवल का बनाने के लिए इसमें कई तरह की एक्स्ट्रा एडिटिंग भी की जाएगी जिसे कि आप इस फिल्म को देखने से खुद को रोक नहीं पाएंगे पिर बात की जाए फिल्म की स्टार कास्ट की तो इस पार फिल्म में हमें मुख्य अभिनेता के तौर पर गोविंदा नहीं बलकि बॉलिवुट के मेगा स्टार अजय देवगन और सल्मान खान नजर आएंगे जहां दोनों को ही आक्शन और रोमेंटिक हीरो के साथ साथ कॉमेडी हीरो के तौर पर भी देखा जाएगा वही फिल्म की मुख्य अभिनेतरी के तौर पर बॉलिवुट की खूबसूरत अदाकारा दिशा पटानी और नेशनल क्रश रश्मिका मंदाना का नाम सिलेक्ट किया गया है लेकिन इस बात की अभी कोई जानकारी सामने नहीं आई है कि फिल्म में किस अभिनेतरी की जोड़ी किस अभिनेता के साथ देखी जाएगी और ना ही फिल्म की अधर स्टार कास्ट के नाम रिवील किये गए हैं विजह से फिल्म की making process में थोड़ी देरी हो सकती है पर जब से दर्शकों को इस फिल्म के बारे में पता चला है तब से ही दर्शकों ने इस फिल्म के लिए अपनी excitement दिखाना शुरू कर दिया है दोस्तों आप कूली नमबर वन मूवी के सीक्वल में किस अभिनेता के साथ किस अभिनेतरी की जोड़ी देखना पसंद करेंगे आप हमें comment box में comment करके जरूर बताएं साथी acting की दुनिया से जुड़ी ऐसी और धमाकिदार खबरों को जानने के लिए आप हमारी चैनल को subscribe करना ना भूलें